Hello friends, welcome to Aadi classes. आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं रूट का जोड़, रूट का घटा, गुणा और भाग। सबसे पहले आपको मैं बता दूं, भाग करने की आपको मैं इसमें बहुत अच्छी ट्रिक बताने वाला हूं, जो कि एक शॉर्टकट होगा, आपको कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी, तो इसलिए वीडियो को पूरा देखिए। तो शुरू करते हैं हम जोड़ करने से। अब यहाँ पर देखिए हमारे पास वैल्यू है रूट थ्री में हमें रूट थ्री जोड़ना है। तो यहाँ पर देखिए रूट थ्री से सामने कोई भी वैल्यू नहीं है, तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर जो वैल्यू है हमारे पास वो वन है। ऐसे ही इसी तरीके से यहाँ पर भी हमारे पास वन है। तो आपको क्या करना है, इस वन में ये वाला वन ऐड कर देना है। ऐड करने पर क्या मिलेगा, टू, और ये रूट थ्री है, ये भी रूट थ्री है, तो यहाँ पर आपको एक बार रूट थ्री लिखना है। अब इसको हमने ऐड कैसे किया, तो आप देखिए ये एक रूट थ्री है और ये भी एक रूट थ्री है। तो जब हम ऐसे दो रूट थ्री को जोड़ेंगे तो हमें क्या वैल्यू मिलेगी, टू रूट थ्री मिलेगी। अगर सपोज़ करिए हमारे पास वैल्यू होती root three plus root three plus root three, तो यहाँ पर हमारे पास तीन बार रूट थ्री है, तो वैल्यू क्या आ जाती, three root three. I hope आप समझ गए होंगे कि हम कैसे ऐड करते हैं। अब यहाँ पर देखिए हमारे पास टू रूट फाइव है और थ्री रूट फाइव है, तो यहाँ पर भी हम टू और थ्री को ऐड कर देंगे, तो कितनी वैल्यू आ जाएगी, फाइव रूट फाइव। जिस तरीके से हमने इसमें किया था उसी तरीके से आपको ये वाला पार्ट भी सोल्व कर देना है इसका। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर वैल्यू है three root seven plus two root two root two. तो यहाँ पर देखिए हमारे पास जो रूट में वैल्यू है वो अलग अलग वैल्यू है, तो जब भी हमारे पास रूट में वैल्यू अलग अलग होगी तो उसको हम उससे आगे ऐड नहीं कर सकते, यानी कि इसका जो फाइनल आंसर होगा इसका आंसर यही हो जाएगा, इससे आगे हम इसको ऐड नहीं कर सकते, तो इसका आंसर आ जाएगा ये। अब देखिए रूट को हम कैसे घटाते हैं, रूट को घटाते कैसे हैं ये भी इसी तरीके से हम सोल्व कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए रूट थ्री में से रूट थ्री घटाना है, मतलब सेम वैल्यू में से सेम वैल्यू घटानी है, तो वैल्यू क्या मिल जाएगी, ज़ीरो। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ज़ीरो। अब यहाँ पर देखिए दूसरी वैल्यू हमारे पास है three root seven minus two root seven, तो यहाँ पर थ्री रूट सेवन में से टू रूट सेवन घटाना है, यानी कि आप इस तीन में से इस दो को माइनस कर दीजिए, तो तीन में से दो को जब माइनस करेंगे तो वैल्यू क्या बचेगी, वन, और ये वैल्यू क्या है हमारे पास, रूट सेवन, तो हम यहाँ पर लिख देंगे वन रूट सेवन, यानी कि ये हो जाएगा रूट सेवन के इक्वल, तो रूट सेवन इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर third problem three root five minus two root three, तो यहाँ पर भी हमारे पास जो रूट में वैल्यू है वो अलग अलग वैल्यू हो गई। तो मैंने आपको क्या बताया था, अगर हमारे पास रूट में अलग वैल्यू है तो ना तो हम उसको उससे आगे जोड़ सकते और ना ही घटा कर सकते। तो यहाँ पर हमारे पास फाइनल आंसर यही हो जाएगा, इससे आगे हम इसको सोल्व नहीं कर सकते, तो यही हमारा इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए रूट की गुणा, रूट को गुणा कैसे करते हैं। तो यहाँ पर देखिए रूट फाइव में हमें रूट फाइव को मल्टीप्लाई करना है। तो इसका सबसे पहले मैं आपको शॉर्टकट बता दूं, रूट फाइव में जब हम रूट फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी हमें फाइव। अगर हम रूट थ्री में रूट थ्री की मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू थ्री मिल जाएगी। अब बात यह है कि ये फाइव कैसे आया, तो यहाँ पर देखिए ये फाइव आता कैसे है। जब हम रूट फाइव में रूट फाइव की मल्टीप्लाई करते हैं तो हम मल्टीप्लाई ऐसे करते हैं, हम इसके अंदर फाइव इंटू फाइव कर देते हैं, ये दोनों फाइव जो है हमारे ये रूट के अंदर आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए हम इसको कैसे लिख सकते हैं, हम इसको लिख सकते हैं इस तरीके से, अंडर रूट और अंदर आ जाएगा फाइव का स्क्वायर, क्योंकि फाइव इंटू फाइव क्या हो जाएगा, फाइव का स्क्वायर। अब यहाँ पर स्क्वायर से अंडर रूट कट जाता है, ये बात आपको पता है। तो जब अंडर रूट से स्क्वायर कट गया तो वैल्यू क्या मिल गई, फाइव, तो यही फाइव इसका आंसर हो जाएगा। I hope आपके समझ आया होगा। अब देखिए नेक्स्ट वाली प्रॉब्लम, यहाँ पर हमारे पास वैल्यू है two root three into root three. तो यहाँ पर भी हम इसी तरीके से सोल्व करेंगे जैसे हमने ऊपर सोल्व किया था। तो ये टू जो है और यहाँ पर वन है, इस टू की मल्टीप्लाई तो इस वन के साथ हो जाएगी, वैल्यू मिल जाएगी टू, और रूट थ्री की मल्टीप्लाई रूट थ्री में हो जाएगी। रूट थ्री की मल्टीप्लाई जब रूट थ्री में होगी तो वैल्यू क्या मिल जाएगी, थ्री। तो हमारे पास फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, थ्री इंटू टू यानी कि सिक्स। तो सिक्स इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट प्रॉब्लम, यहाँ पर हमारे पास रूट में अलग वैल्यू है, पर रूट में अलग वैल्यू है तब भी हम इसको सोल्व कर सकते हैं। अगर जोड़ होता या फिर घटा होता तो उससे आगे हम इसको सोल्व नहीं कर सकते थे, पर यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ पर कैसे करेंगे, थ्री को टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तीन दूनी छः, तो यहाँ पर आ जाएगा सिक्स। अब देखिए रूट फाइव की मल्टीप्लाई रूट थ्री के साथ करनी है, रूट फाइव की मल्टीप्लाई रूट थ्री के साथ। तो हम कैसे करेंगे, इसको पूरे अंडर रूट में लिख देंगे फाइव इंटू थ्री, जैसे यहाँ पर हमने किया था ये वाली वैल्यू, उसी तरीके से हम यहाँ पर भी इसको सोल्व कर देंगे। तो यहाँ देखिए six under root five into three कितना हो जाएगा, फिफ्टीन। तो सिक्स अंडर रूट फिफ्टीन ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। I hope आपके समझ आया होगा कि हमने लास्ट वाले पार्ट को कैसे सोल्व किया है। अब देखिए डिवाइड, रूट का भाग, इसका बहुत आसान तरीका है और उससे आप इजीली हर टाइप का क्वेश्चन कर सकते हैं। अब आपको सबसे पहले एक बात मैं बता दूं, अगर रूट वन है तो रूट वन की जो वैल्यू होती है वो वन होती है, बस आपको ये चीज़ याद रखनी है। अब देखिए हमारे पास वैल्यू है under root two divided by under root two.
तो यहाँ पर देखिए root two divide by root two करते हैं, तो वैसे तो हम डायरेक्ट भी काट सकते हैं, पर आपको कभी कन्फ्यूजन ना हो अलग अलग वैल्यू में भी, इसके लिए हम क्या करेंगे, इनको ऐसे लिख सकते हैं। और जब हम ऐसे लिख देंगे तो वैल्यू क्या मिलेगी, इस टू से ये टू कट जाएगा और ये वैल्यू क्या बन जाएगी, अंडर रूट वन, और अंडर रूट वन की वैल्यू क्या होती है, वन, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, वन। अब देखिए सेकंड वाली प्रॉब्लम, इसको भी आप इसको आप इजीली सोल्व कर सकते हैं। Two under root three divided by under root three, यहाँ पर वैल्यू क्या मिलेगी, two under root three divided by under root three, तो इससे ये वैल्यू कट जाएगी और ये वैल्यू क्या बन जाएगी, अंडर रूट वन। तो जब टू की मल्टीप्लाई अंडर रूट वन में करेंगे तो वैल्यू क्या मिल जाएगी, टू, तो इसका फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, टू। यहाँ पर देखिए इसका फाइनल आंसर टू आ गया। अब देखिए ये वाली प्रॉब्लम है जैसे हमारे पास, तो इसको देखिए यहाँ पर आप इसका अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ हम क्या करेंगे, nine under root twelve divided by three under root three, हमारे पास ये वैल्यू है। तो यहाँ पर देखिए इस तीन से इस नौ को हम काट सकते हैं, तो तीन तिया नौ यानी कि तीन बार कट गया। यहाँ पर थ्री लिख दीजिए और ये पूरा अंडर रूट लगा दीजिए। ऊपर वैल्यू क्या है, ट्वेल्व, तो यहाँ पर लिखिए ट्वेल्व डिवाइडेड बाय नीचे अंडर रूट में वैल्यू क्या है, थ्री, तो यहाँ पर थ्री लिख दीजिए। अब देखिए आप कितने आसानी से इसको सोल्व कर सकते हैं। तीन चौक बारह, तो ये आ गया अंडर रूट में चार वैल्यू आ गई है, तो ये क्या बन गया, थ्री अंडर रूट फोर। तो थ्री अंडर रूट फोर को अब हमें सोल्व करना है। तो अब देखिए थ्री और अंडर रूट फोर की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, टू, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई टू कर दीजिए। तो थ्री इंटू टू किसके बराबर होता है, सिक्स के, तो हमारा जो फाइनल आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा सिक्स। I hope आपको डिवाइड करने की ट्रिक अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends, मिलते हैं अगली वीडियो में।